आज मैं आपके लिए आलू की एक ऐसी रेसिपी लेके आई हूँ जिसे खाने के बाद आप मार्केट के कचौरी समोसा सब खाना भूल जाओगे। और इस नाश्ते को देखकर बच्चे टूट ही पड़ेंगे उसे खाने के लिए। तो चलिए बनाते हैं इसे। तो यहाँ पर मैंने छोटी साइज़ के चार उबले हुए आलू लिए हैं। आप चाहो तो दो आलू का भी यूज़ कर सकते हो। अब इनको हमें मैश करना है। आप चाहो तो यहाँ पे इन आलू को ग्रेट भी कर सकते हो, लेकिन इतना ध्यान रखना है कि इनके अंदर कोई गुठली नहीं रहनी चाहिए। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं आपको याद दिला दूँ कि अगर आपको आज की मेरी रेसिपी पसंद आती हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और यहाँ पे सब्सक्राइब करना एकदम फ्री है। आलू मैश करने के बाद एक मीडियम साइज़ का प्याज बारीक काट के डालेंगे और यहाँ पे दो हरी मिर्च कम तीखी वाली है वो डालेंगे। एक टमाटर डालेंगे बारीक काट के और मसालों में सबसे पहले हमें स्वाद अनुसार नमक डालना है। आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे और आधा ही चम्मच हमें यहाँ पे चाट मसाला डालेंगे। थोड़ा सा हल्दी पाउडर डालेंगे और आधा चम्मच हम यहाँ पे धनिया पाउडर डाल देंगे। आधा चम्मच जितना कच्चा जीरा डालेंगे और चुटकी भर हम यहाँ पे हींग डाल देंगे। इन सभी मसालों को हम आलू के अंदर अच्छी तरह से मिला लेंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे हमें आलू की चटपटी सी फिलिंग बना के तैयार करनी है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आलू का डो हमारा बन के तैयार हुआ है। अब मैंने यहाँ पे एक कटोरी बेसन लिया है। आप चाहो तो यहाँ पे गेहूँ के आटे का भी यूज़ कर सकते हो। इसे हम एक बड़े बर्तन में डालेंगे और इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच अजवाइन। अगर आप बेसन ले रहे हो नाश्ता बनाने के लिए तो आप यहाँ पे अजवाइन का यूज़ ज़रूर से करें। स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे और एक चम्मच हम यहाँ पे डालेंगे सफ़ेद तिल। इससे जो नाश्ते का फ्लेवर है बहुत ही अच्छा आएगा। और आधा चम्मच जितना हम यहाँ पे कसूरी मेथी हाथों से क्रश करके डालेंगे। बस हमें यहाँ पे और कोई मसाला नहीं डालना है। इन सभी चीज़ों को बेसन में मिलाकर इसमें हम आधा कप जितना पानी डालेंगे। यहाँ पर हमें पानी थोड़ा थोड़ा करके डालना है, एक साथ नहीं डालना है। तो फ्रेंड्स, आप एक बार इस तरह से ये नाश्ता बनाइए और अपने बच्चों के tiffin में रख के देखो, उन्हें बहुत ही पसंद आएगा और हमेशा वो इसी की मांग करेंगे। और जो बच्चे रोटी सब्जी खाना पसंद नहीं करते, उन्हें आप इस तरह से नाश्ता बना के खिला सकते हैं। उनके लिए ये नाश्ता बहुत ही हेल्दी है। तो यहाँ पे हमारा एक बेटर बन के तैयार हुआ है, ना तो ज़्यादा गाढ़ा है और ना ही ज़्यादा पतला। चलिए अब इसका हम नाश्ता बना लेते हैं। गैस पर हम रोटी तवा रखेंगे और उसमें दो बूंद जितना तेल लगा लेंगे। और हमने जो बेटर बना के तैयार किया है वो एक चम्मच भर के इसके ऊपर डालेंगे। और इस बेटर को हमें हल्के हल्के हाथों से फैलाना है। तो हमें यहाँ पे रोटी जितना इस चिल्ले को फैलाना है। और इसे हम जब तक नहीं पलटाएंगे जब तक ये एक तरह से अच्छी तरह से सीख नहीं जाता। यहाँ पर हमें गैस की फ्लेम को मीडियम रखना है और मीडियम फ्लेम पर ही हम इसे उलटते पुलटते हुए अच्छे से क्रिस्पी होने देंगे। तो आपने बेसन का chilla तो कई बार बनाया होगा, लेकिन आज इसी चिल्ले के साथ हम बच्चों की फेवरेट डिश बनाने वाले हैं। इसे खाकर आपके बच्चे बहुत ही खुश हो जाएंगे।
और अक्सर हमारे बच्चे रोटी सब्जी खाकर हमेशा बोर ही हो जाते हैं, तो उन्हें कुछ अलग चाहिए खाने का जो उनके लिए बहुत ही हेल्दी हो। जब chilla दोनों साइड से अच्छी तरह से सीख जाए, फिर इसके ऊपर हम टमाटर सॉस लगा लेंगे। अगर आपके पास हरी चटनी है तो आप उसका भी यूज़ कर सकते हो। सॉस लगाने के बाद हमने जो आलू की फिलिंग बना के तैयार की है वो आधा चिल्ले के ऊपर फैला लेंगे और ऊपर से इस तरह से प्याज डाल देंगे और इस तरह से हम इस चिल्ले को फोल्ड कर लेंगे। तो ये लीजिए फ्रेंड, आपके लिए बहुत ही टेस्टी सा नाश्ता बन के तैयार हुआ है। इसी तरह से हम बाकी का नाश्ता बना के तैयार करेंगे। तो इस नाश्ते को बनाना बहुत ही आसान है और ये तो आपको देखकर ही पता चल रहा होगा कि ये बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होगा। चिल्ले तो हम हमेशा बनाते हैं, तो क्यों ना हम इसे एक अलग सा नाश्ता बना के खाएं। ये नाश्ता बच्चों को तो पसंद आएगा, साथ में बड़ों को भी बहुत ही पसंद आएगा। आप इस नाश्ते को कब बना रहे हो और आपको खाने में कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। बारिश का मौसम है तो अभी इस तरह से नाश्ता बनाएं और चाय के साथ खाएं, आपको खाने में बहुत ही अच्छा लगेगा। तो फ्रेंड्स, हमने बातों ही बातों में सारा नाश्ता बना के तैयार कर लिया है। तो फ्रेंड्स, आपको आज की मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो इसे लाइक शेयर ज़रूर कर देगा और मे और मेरे चैनल पर नए आए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। Thank you for watching.